आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, our question is explain pattern of biodiversity. Biodiversity का मतलब होता है वैरायटी इन लाइफ फॉर्म्स। अब अगर हम बात करें किसी भी स्पीसीज के लिए जो आपका पैटर्न होता है biodiversity का, उस पर हम क्या समझते हैं? उससे हम समझते हैं कि पर्टिकुलरली जो आपकी नंबर ऑफ स्पीसीज होती हैं, नंबर ऑफ स्पीसीज होती हैं, वो आपकी क्या होती हैं, आपकी जो भी हमें नंबर ऑफ स्पीसीज मिलती है अर्थ के ऊपर, वो आपकी क्या किस तरह से वेरी करती है, तीन रीजंस के साथ वेरी करती है। पहला है आपका कि it varies globally, locally as well as with time. तो इन तीन पर्टिकुलर पैटर्न से हम समझ सकते हैं कि आपकी जो पैटर्न ऑफ biodiversity है वो कैसा होता है। अब जैसे अगर हम बात करें तो आपका जो स्पीसीज होता है वो लैटिट्यूड या फिर एल्टीट्यूड के हिसाब से आपकी स्पीसीज की वैरायटीज हमें देखने को मिलती है। लैटिट्यूड और एल्टीट्यूड के बेसिस पे या इसके ऊपर डिपेंड करते हैं कि आपकी स्पीसीज कैसे होती हैं। फॉर एग्जांपल हम बात करें अगर तो ट्रॉपिक्स हैं जो, वो उनके पास क्या है, हाई biodiversity हमें देखने को मिलती है। और ट्रॉपिक से जैसे जैसे हम दूर तक जाएंगे उससे क्या होगा, आपकी biodiversity है वो डिक्रीज होती जाएगी। So this is all how pattern of biodiversity is. I hope आपको क्लियर हो गया होगा with this. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।